Hello friends, welcome to Reema creative ideas. तो मैं आज फिर से लेकर आई हूँ बच्चों के लिए एक बहुत ही healthy food recipe. Mostly seven plus month से लेकर दो साल तक के बच्चों के लिए ये बहुत ही अच्छा रहेगा। इसको आप ज़रूर ट्राई करिए, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी और आपको बनाने में भी बहुत ही आसानी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पैन गरम कर लिया है, उसमें मैंने तीन बादाम और दो काजू को ऐसे डाल के और दो चम्मच इसमें मैंने ओट्स डाल दिया है। अब इसको हमें ड्राई रोस्ट करना है। स्लो फ्लेम पे इसे हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। एकदम ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है हमें ओट्स को, बस थोड़ा सा जैसे दिखे कि ये हाँ अच्छे से कलर थोड़ा चेंज हो गया है, तब हम इसे उतार लेंगे। मोस्टली दो से तीन मिनट ही लगता है। तो देखिए ये थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो चुका है। अब इसको हमें मिक्सी में डाल के पेस्ट पाउडर बना लेना है। अब मैंने एक पतीले में आधा गिलास दूध ले लिया है। आपको जितना रिक्वायरमेंट हो बेबीज़ के लिए उतना दूध ले लीजिए। और आधी कटोरी मैंने यहाँ पे ग्रेटेड गाजर ले ली है। अब इन दोनों को हमें बहुत ही अच्छे से कुक करना है। गाजर को हमें इतना कुक करना है कि ये एकदम मैश हो जाए दूध के साथ। बीच बीच में इसे चम्मच से दबाते हुए चलाते रहिए। शुरू में हमें इसे दो तीन मिनट के लिए ढक के पकाना है ताकि गाजर अच्छे से पक जाए। तो देखिए दो तीन मिनट बाद मैंने इसको निकाल के ऐसे चला लिया है। आप इसे किसी चम्मच से अच्छे से दबा दबा के चलाइए ताकि जो गाजर है एकदम अच्छे से मैश हो जाए दूध में। ये देखिए मैंने चार पाँच मिनट तक इसे अच्छे से कुक किया चम्मच से दबा दबा के, तो गाजर बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है इसमें। गैस के फ्लेम को लो ही रखें। अब जो हमने ओट्स और ड्राई फ्रूट्स का पाउडर बनाया है इसका मैं दो चम्मच इसमें डालूंगी, बाकी का मैं एयर कंटे एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख दूंगी सेकेंड टाइम यूज़ करने के लिए। अब इसको भी हमें दो तीन मिनट के लिए मिला के पका लेना है। दो तीन मिनट बाद देखिए अच्छे से पक चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच गुड़। आप गुड़ की जगह चीनी भी इस्तेमाल कर कर सकते हैं, लेकिन मैं बच्चों के लिए गुड़ ही रिकमेंड करूँगी। इसको भी एक मिनट के लिए चला के अच्छे से मिला लीजिए।
आप लोग गाजर की जगह पे जो मीठी मीठी वाली आलू आती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है और बच्चों के हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। ये देखिए कितना अच्छे से मैश हो गया है गाजर। तो ये अब रेडी है बच्चों के लिए। इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो देखिए कितना फटाफट ये बन चुका है, बहुत ही हेल्दी है, बहुत टेस्टी भी है। इसमें आप और भी ज़्यादा और भी कुछ कुछ आपको जो पसंद आए वो ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं और तुरंत इसको बच्चों को दे सकते हैं बना के, नाश्ते में, डिनर में, लंच में, जब भी आपका मन हो। बहुत ही हेल्दी है। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.